हलो दोस्तों, प्रभाज की चन में आप लोग का स्वागत आज हम आप लोग के लिए ले कर आए हैं यूपी का फेमस आम का मीठा अचार इसको लोग गलका भी कहते हैं, गुरम्मा कहते हैं, कई सारे नावों से कहते हैं, यह यूपी में सभी लोगों के घर में बनाया जाता है और बहुत मन से सब लोग खाते हैं तो चलने आज हम इंज्वाइब करते हैं इस आम के अचार के साथ कि यह हमने आम ले लिया है इसको अच्छे से छील कर ढुप धुल कर के इस तरह से मीं और लिया है और एक राइश हैरा आधा है मेथी मुलाहि ओनी है दो चंभू साउफ है यह दो चंभू मिर्स पाउडर है यह के दो चंभाचिय करोजी है आधा चंभध आप भी भी ले सकती है और रिफैंट भी ले सकती है जो आपको पसंद हो जीरा लिया है आधा चम्मच हींग है और यह नमक है नमक हमें स्वात के अंसार डालना है और यह पानी है तो चलिए आज हम बनाते हैं आम का मीठा चार यह हमने एक कढ़ाई ले लिया है इसको गैस के उपर चड़ा दिया है अब इसमें हम यह तेल डाल देंगे यह तेल हमारा गरम हो गया है इसमें हम पहले यह हींग और जीरा डाल देंगे गैस हमारी एक दम धीमी रहेगी अब इसी में हम अपना ये राई डाल देंगे राई हमारी थोड़ी सी शिटकने लगी है अब इसी में ये कलोजी डाल देंगे और ये सौफ भी डाल देंगे और ये मेती भी डाल देंगे ये बहुत अच्छा अचार बनता है हम लोग के यह तो आम जब से आना शुरू हो जाता है तब से ये बना के रखा ही रहता है ये ज्यादा दिन नहीं चलता है अगर आप फ्रिज में रखेंगे तो काफी दिन चलेगा लेकिन बाहर रखेंगे तो ये ज्यादा दिन नहीं चलता हफ्ता पंद्रा दिन ही चलता है अब ये देखिए ये हमारे सारे मसाले हो गए है अब इसमें हम ये अपना आम डाल देंगे और इसको हम थोड़ी देख चलाते हुए भूनेंगे इसको हमने दो मिनट चलाते हुए भूना है ज्यादा देर नहीं भूनना है सिर्फ 2-3 मिनट तक भूनना है अब इसमें हम ये पानी डाल देंगे और ये नमक डाल देंगे और ये लाल मिर्च पावडर डाल देंगे अच्छे से हम इसको मिला देंगे अब इसे हम धक के मीडिय वाज पे 5 मिनट तक पकाएंगे जब तक कि हमारा आम अच्छे से गल ना गया हुए ये देखिए पांच मिनट हो गया इसको पकते हुए ये देखिए अच्छे से गल गया है ये देखिए आम हमारा ये देखिए पूरी तरह से गल गया है इसलिए हमें गुड बाद में डालना होता है अब हम इसको फिर से ढख देंगे और ढख के बीच बीच में चलाते हुए जब तक कि अच्छे तरह से गुड गल नहीं जाएगा तब तक हमें इसे पकाना है चलिए देखते हैं आम हमारा गल गया है अच्छे से ये देखिए लेकिन अभी इसको हम दो मिनाट और पकाएंगे ताकि जो इसका मीठा पन है वह आम में अच्छी तरह से भिंञ जाए ये देखिए दो मिनेट हो गया यह पकते हुए यह अच्छी तरह से पक गया है अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको ढख करके पांच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे पांच मिनट बाद इसको हम निकालेंगे यह देखिए मेरा मीठा अचार बनके तयार हो गया है तो चलिए आप लोग भी फटा फट बनाईए और खिलाईए इंज्वाइ करिए मेरे चैनल को सस्क्राइब कमेंट लाइक जरूर करें थैंक यू गुड डे